हेलो दोस्तो आज मैं आपको एक ओरियन होरर मुवी एक्स्प्लेन करने वाली हूँ जिसका टाइटल है दा टेल आफ टू सिस्टर्स अगर आपको मेरी एक्स्प्लेनेशन पसंद आए तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक शेर कर दीजेगा और प्लीज मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजेगा तो चलिए मुवी की एक्स्प्लेनेशन को शुरू करते हैं मुवी की शुरुआत में हम दो सिस्टर्स को देखते हैं और उनके फादर ने दो शादिया करी हुई थी और इनकी स्टेप मदर का बेहवियर इनके लिए अच्छा नहीं था इन दोनों बेहनों में से बड़ी बेहन का नाम सूमी होता है वो मैमोरी लॉस वाली बेमारी से जूज रही थी और डॉक्टर के सामने बैटी होती है तो डॉक्टर उसकी फैमिली फोटो दिखा कर उससे बूसता है कि तुमें याद है कि तुम कौन हो तब ही सीन यहीं पे कट हो जाता है अब नेक्स सीट में हमें दिखाया जाता है कि वो दोनों बेहने और उनके पिता कहीं से वापस आ रहे होते हैं ये दोनों बहनों में बहुत प्यार होता है और ये दोनों एक साथ खेलते हुए हस कर अपने खर के अंदर जाती है और तबी इनकी stepmother इनकी हसी की आवाद सुनकर इन्हें अपने पास बुलाती है सूमी जानती थी कि उसकी स्टेप मदर उन दोनों भेनों को जरूर परिशान करेगी और सूमी को अपनी स्टेप मदर बिल्कुल भी पसंद नहीं थी सूमी अपनी छोटी भेन से बहुत प्यार करती थी और हमेशा उसकी क्यार करती थी और उसे प्रोटेक्ट भी करती थी इसलिए वो ये बिल्कुल भी सहन नहीं कर सकती थी कि कोई उसकी छोटी बेन को परिशान करें इसलिए वो अपनी छोटी बेन को वहाँ से लेकर चली जाती है कुछ समय बाद सुमी के पिता को दिखाया जाता है जो की फोन पे किसी से बात कर रही होते हैं और कहते हैं सुमी की तवित खराब है इसलिए उन्होंने अपने भाई और उसकी वाइफ को इन्वाइट किया है ताकि सुमी को अच्छा फिल हो और तबी सुमी की स्टेप मदर कहती है उन लोगों को तो मैंने डिनर पे इन्वाइट किया है और यहां पर सुमी और उसकी स्टेप मदर दोनों बहस करने लग जाती हैं सुमी के फादर महाँ से चले जाते हैं और जाते हुए अपनी सेकंड वाइब के सामने मेडिसिन रख देते हैं रात को सुमी की छोटी बहन को एक दरावना सपना आता है उसको सपने में उसकी स्टेप मदर डरा रही थी वो उटकर अपनी बहन सुमी के पास चली जाती है सुमी अपनी चोटी बेन को अपने साथ सुला लेती है अब की बार सुमी अपने सपने में डर जाती है उसे सपने में अपनी असी मा दिखाई देती है और उस अपने में ये भी देखती है कि उसकी चोटी बेन के शरीर पर खून लगा है जिसकी वज़े से वो उट जाती है वो देखती है कि उसकी असी मा की रूस के सामने खड़ी है और उसका सर कटकर उसकी स्टेप मदर के सर पर लग गया है और यहां पर उसकी असल में आप खुल जाती है यानि कि पहले जब उसकी आप खुली थी तब वो सपने में ही थी उसकी तबित खराब हो जाती है तो वो नीचे कुछ मैडिसन लेने जाती है तो उसकी स्टेप मदर कहती है कि क्या को इंसिडेंस है मेरी तबित भी अभी खराब हो रही है सुमी को वहाँ पर अपनी मदर का बॉक्स मिलता है उसमें उनकी फैमिली पिक्चर होती है और हमें यहाँ पर पता चलता है कि सुमी की असली मदर की डैथ हो चुकी होती है और वो अक्सर बिमार रहा करती थी इसलिए इनके पिताने उनके लिए एक नर्स को रखा था और वो नर्स और कोई नहीं बलकि सूमी की स्टेप मदर होती है ये देखकर सूमी को बहुत गुसा आता है तब ही वहाँ पर उसकी चोटी मेहन आ जाती है उसे गुसा करने से मना करती है उसके हाथ में किसी चोट का निशान होता है तब ही सूमी उससे कहती है ये चोड तुमें कहां से लगी तूमी को लगता है उसकी स्टेप मदर ने वो सब किया होगा रात को सूमी के अंकल और आंट डिनर पे आते हैं सूमी की स्टेप मदर उसकी आंट से अजीब समझा करती है जिस वज़े से उसकी आंट को अजीव सा फील होता है और उसकी तवित खराब हो जाती है जिस कारण वो लोग वहाँ से चले जाते हैं और रास्ते में सूमी की आंट अपने हस्बन को बोलती है वहाँ किसी का साया है और मैंने किसी बच्ची की रूम को देखा है अब सूमी की स्टेप मदर को घर में नेगिटिव वाइब साती हैं, वो जैसे ही नीचे गिरी हुई पिन को उठाती है, तो उसके हाथ को कोई पकड़ लेता है, वो चिलाती है और डर जाती है, और फिर हमें ग्रेन कलर के कपड़ों में कोई लड़की दिखाए देती है, और ये सारी बाते सूमी की स्टेप मदर सूमी के पिता को बताती है लेकिन वो उन बातों पर जादा ध्यान नहीं देते फिर सूमी के फादर उसके पास जाते हैं और पूसते हैं घर में क्या चल रहा है लेकिन सूमी अपने फादर को कुछ नहीं बताती एक दिन सुमी अपनी चोटी बेहन को विसल करना सिखाती है और साथ में सुमी उसे बर्ट्स को मारना भी सिखाती है अगले दिन उनके घर में बहुत सारी बर्ट्स मरी हुई होती है ये सब देखकर सुमी की स्टेप मदर को बहुत गुसा आ जाता है और वो सुमी की छोटी बेहन को पकड़ कर क्लॉजट में बंद कर देती है सुमी वहाँ आकर अपनी बेहन को क्लॉजट से निकालती है और तब ही वहाँ पर सुमी के फादर आ जाते हैं और बोलते हैं आप क्या हूँ तो सूमी चिला कर बोलती है कि क्या आपको नहीं पता स्टेप मदर हम पे कितने जुल्म करती है यहाँ पर हमें मुवी का सस्पेंस पता चलता है जहां सूमी के फादर उसे बोलते हैं तुमारी छोटी बेहन तो कपके मर चुकी है और यहाँ पता चलता है यह सब सूमी की imagination थी सूमी को उसकी छोटी बेहन की death का सदमा लगा था जिस वज़े से वो mentally weak हो गई थी और तभी हमें स्टार्टिक में उसे डॉक्टर के सामने बैठा हुआ दिखाया जाता है उस रात मों सो जाती है और अगले दिन जब वो सुबह उड़ती है तो वो देखती है कि उसकी स्टेप मदर बोरी में किसी को बंद करके बहुत जोर जोर से पीट रही होती है सूमी को फिर लगता है कि वो उसकी छोटी बेहन को मार रही है लेकिन ये भी सूमी की imagination होती है फिर भी वो अपनी स्टेप मदर के पास जाती है और फिर से इन दोनों में काफी लड़ाई होती है सूमी की स्टेप मदर उसे मारने ही वाली होती है लेकिन तभी वहाँ पर सूमी के फादर आ जाते हैं और उसे बचा लेते हैं और उसे सोफे पर बैठा देते हैं और यहां पर हम देखते हैं सूमी की जगे उसकी स्टेप मदर होती है और उसके फादर उसे सूमी सूमी बोल रही होते हैं और कहते हैं मैंने हॉस्पिटल में तुमारे लिए बात कर ली है और दूसरी तरफ से stepmother की शकल की कोई औरत आ रही होती है और जब camera move करता है तो हम देखते हैं Sophie पर जो बैटी है वो सूमी है और father सूमी से ही बात कर रहे थे यहाँ पर हम देखते हैं जब यह लोग घर में आये थे तो बस दो लोग थे थे एक सूमी और दूसरे उसके father सूमी की mother और उसके छोटी बहन के death काफी समय पहले हो गई थी जिसे वो accept नहीं कर पा रही थी और उसकी कोई भी stepmother नहीं थी और उसकी stepmother का role वो खुद ही play करती है यानि यह सिर्फ और सिर्फ उसकी imagination थी घर में जो कुछ भी हो रहा था वो सिर्फ सूमी की imagination से ही हो रहा था यह सब सूमी के mental disorder की बज़े से हो रहा था फिर सूमी को hospital में दिखाया जाता है दूसरी तरफ हम देखते हैं वो nurse जिसे सूमी अपनी stepmother मानती थी वो सूमी के घर चले जाती है होस्पिटल में सूमी को किसी के whistle करने की आवाज आती है और same आवाज उस nurse को भी आती है फिर हमें दिखाया जाता है कि सूमी की बहन की soul उस nurse को मार डालती है और सूमी की आँख से खुजी का आसू निकलता है क्योंकि वो imagination और reality में उस nurse से नफरत करती थी फिर movie की ending में हमें असली story का पता चलता है जिसमें सूमी के फादर ने उस nurse को अपनी wife की care के लिए रखा होता है लेकिन इस बीचों से पसंद करने लग जाते है सूमी और उसकी चोटी बहन इस बात से बहुत दुखी थे और इस बात की वज़े से सूमी की mother suicide कर लीती है और जब सूमी की बहन अपनी mother को बचाने की कोशिस करती है तो पूरी closet उसके उपर गिर जाती है और उसकी death हो जाती है सूमी अपनी mother और sister की death का सदमा बरदाश नहीं कर पाती है और पागल हो जाती है और इसी के साथ ये मूवी यही पर एंड हो जाती है